चौत माता मंदिर राजिस्थान के सवाई माधोकूर की सबसे प्रमुक मंदिरों में से एक है इस मंदिर की स्थापना 1451 में वहां के शासभीम सिंगने की थी 1463 में मंदिर मार्क पर विजल की छत्री और तालाग का निर्माण कराया गया चौत माता मंदिर इस मंदिर में दर्शन के लिए राजिस्थान से ही नहीं अनिराज्यों से भी लाखों की तादाद में श्रद्धा लुआते हैं नवराधर के दोरान यहां होने वाले गार्मिक आयोजनों का विशेश महत्व है करीब हे 1000 फिट उंची पहाडी पर विराजमान चौत माता जनजन की आस्था का केंद्र है चौत माता शहर से 35 किमी दूर एक पहाडी की चूटी पर स्थित यह मंदिर राजिस्थान के शहर के आसपास का एक प्रमुक परिटक आकरशन है मंदिर सुन्दर हरिवातावरण और घास के मैदान के बीच स्थित है मंदिर परिसर में बना प्रवेश द्वार सफिद संग मर्मर के पत्थरों से समारक की संद्रचना तैयार की गई है दीवारों और छत पर जटल शिलाले के साथ ये वास्तुपला की परमपरागत राजपूताना शैली के लक्षनों को प्रकट करता है मंदिर जाने के लिए चढ़ाई करते लोग मंदिर तक पहुँझने के लिए 700 जेडियां चढ़ने पड़ती है देवी की मूर्ती के लाबा मंदिर परिसर में भगवान गनेश और वेरव की मूर्तियां भी दिखाई पड़ती है मंदिर परिसर हरोतिक शेत्र के लोग हर्शुब कारे से पहले चौत माता को निमंत्रन देते हैं प्रगार हास्था के कारण बूधी राजहराने के समय से ही इसे कुल देवी के रूप में पूजा जाता है चौत माता मंदिर माता के नाम पर कोटा में चौत माता बाजार भी है कोई संतान ट्राप्ती तो कोई सुक समरिधी की कामना लेकर चौत माता के दर्शन को आता है मायता है कि माता सभी की इच्छा पूरी करती है अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक एवं शेर जरूर करे यदि आपने अब तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो और भी नए और दिल्चस्प वीडियो देखने के लिए जल्द ही सब्सक्राइब करे